Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि एक बार पुनः दीक्षा पोर्टल पर सेवारत शिक्षक प्रशिक्षण के तहत 16 कोर्सेज आप सभी को प्रशिक्षण लेने के लिए दे दिए गए हैं और इसकी समय सीमा भी निर्धारित कर दी गई है। दोस्तों, लेकिन मैंने देखा कि हमारे बहुत सारे मित्रों को समस्या आ रही है, क्योंकि इस कोर्स में सबसे बड़ी फॉल्ट ये है कि सारा पार्ट तो कंप्लीट हो जाता है, लेकिन जो assignment लिखने वाला और जो ईमेल करने वाला पोर्शन है वो कंप्लीट नहीं होता। भले ही आप assignment लिख लीजिए, ईमेल कर दीजिए, उसके बाद भी वह कंप्लीट नहीं दिखता। और इस तरह से जो है आपका जो कोर्स है वो सिर्फ 98% ही कंप्लीट दिखाई पड़ता है। तो दोस्तों, इस समस्या का समाधान क्या है? इसका समाधान है कि आप इसे क्रोम पर लॉगिन करें और क्रोम पर लॉगिन करके जब कोर्स को कंप्लीट करेंगे, assignment और ईमेल वाला सेक्शन कंप्लीट करेंगे, तो वहाँ पर ये कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों, पहले आपको बता दूँ कि अगर आप पहले ही पहले से ही इस कोर्स में ज्वाइन कर चुके हैं, अर्थात 1 जुलाई के पहले अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन कर चुके हैं और जब आप ओपन करेंगे तो वो वाला कोर्स आपका स्टार्ट नहीं होगा। 1 जुलाई से फिर से जो है नया सेशन शुरू हुआ है, अब आपको 1 जुलाई से इसे ज्वाइन करना होगा, तभी यह कंप्लीट आगे हो पाएगा। तो आइए दोस्तों, हम आपको बताने चल रहे हैं कि आप क्रोम पर कैसे लॉगिन करेंगे और कैसे जो है assignment और ईमेल सेक्शन को कंप्लीट करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्रोम पर चलना होगा। तो चलिए हम क्रोम पर चलते हैं और वहीं बात करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे हैं, देखिए हम आ गए हैं अपने क्रोम पर आ गए हैं और यहाँ पर आपको ये पोर्टल दिख रहा है। यहाँ पर जो आपको सर्च और टाइप वेब एड्रेस दिख रहा है, यहाँ हम क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करने के बाद हम लिखने वाले हैं W W W dot Diksha dot G O V dot in. भले ही आपको लिखा हुआ दिख रहा है, उसको आप टच नहीं करेंगे, आप यहाँ पूरा पूरा लिखेंगे, जैसा कि मैं लिख रहा हूँ W W W dot D I K S H A Diksha dot G O V dot I N. इस तरह से दोस्तों आप इसे पूरा लिखेंगे। भले ही इसमें लिखा लिखा है आपका नीचे दिख रहा है, आ रहा है, लेकिन आप उसको कुछ नहीं करेंगे। आप ये ऐसा लिखेंगे W W W dot Diksha dot G O V dot in. उसके बाद आप सर्च बटन को यहाँ पर क्लिक कर देंगे और ये मैंने सर्च बटन को क्लिक कर दिया। अब आपके सामने ये प्रोफाइल जो है इंटरफेस खुल करके आ रहा है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री जी भी दिख रहे हैं, दीक्षा लिखा हुआ है। अब आप इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ लिखा हुआ है एक्सप्लोर दीक्षा। एक्सप्लोर दीक्षा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है एक्स वाइट कलर से एक जो है, जो है ये एक पिंक कलर की पट्टी के ऊपर। तो ये एक्सप्लोर दीक्षा को हम क्लिक कर देंगे। हमने यहाँ पर एक्सप्लोर दीक्षा को क्लिक कर दिया।
अब आपके सामने ये पोर्शन खुल करके आ रहा है। देखिए ये पोर्शन खुलकर आ, आ रहा है। अब आप देखिए इधर राइट हैंड कॉर्नर पर आप देखिए एक गोले व्हाइट कलर के सर्किल के ऊपर जी लिखा हुआ है। आपको दिख रहा है दोस्तों व्हाइट कलर के सर्किल के ऊपर राइट हैंड कॉर्नर ऊपर के साइड में, दाहिने साइड में आप कॉर्नर पर देखेंगे तो व्हाइट कलर के सर्किल पर जी लिखा हुआ है। इस जी को हम क्लिक कर देंगे। ये हमने यहाँ पर जी को क्लिक कर दिया। जी को क्लिक करने के बाद अब आपके पास ये इंटरफेस खुल रहा है सीधा सीधा जो है। आपको देखिए यहाँ पर नीचे दिख रहा है लॉगिन, लॉगिन दिख रहा है नीचे, तो लॉगिन को हम क्लिक कर देंगे। ये हमने लॉगिन को क्लिक कर दिया और ओपन होने दिया। देखिए अब यहाँ पर ये आ रहा है कि back to application, back to application दिख रहा है, हम इसको क्लिक कर देंगे और बैक टू एप्लीकेशन में आ जाएंगे। देखिए हम बैक आ गए। एक बार फिर से ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे इसे और एक्सप्लोर दीक्षा को क्लिक करेंगे। अब आ रहा है देखिए ऑप्शन मांग रहा है कि आप कहाँ ओपन करना चाह रहे हैं, क्रोम पर या दीक्षा पर। तो हम यहाँ पर ऑप्शन चुनेंगे क्रोम। क्रोम को हम टिक कर देंगे। यहाँ पर हमने क्रोम को टिक कर दिया। अब आपके सामने ये खुल करके आ रहा है, फिर से वही खुल करके आ रहा है। देखिए अब आप फिर से देखिए जी आपको दिख रहा है, जी दिख रहा है राइट हैंड कॉर्नर पर वाइट सर्किल के ऊपर। इसी जी को फिर से आप क्लिक कर दीजिए। ये हमने क्लिक कर क्लिक कर दिया और उसके बाद फिर हमने यहाँ पर लॉगिन बटन को दबा दिया। अब देखिए लॉगिन बटन दबाने के बाद फिर आपके पास ये आ गया। अब दोस्तों यहाँ आपको ध्यान देना है कि आप अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालेंगे। कौन सा मोबाइल नंबर, कौन सा पासवर्ड, जो आप दीक्षा आईडी में दीक्षा को लॉगिन करने में जिसका इस्तेमाल करते हैं वही मोबाइल नंबर और दीक्षा का पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना है। ठीक है, अगर आप साइन इन विथ गूगल करते हैं तो साइन इन विथ गूगल कर लीजिएगा। अगर आप लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम करते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। लेकिन आप जो है अपना दीक्षा जिससे आप लॉगिन करते हैं, अपना मोबाइल नंबर, अपना पासवर्ड यहाँ पर डाल करके लॉगिन बटन दबा देंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड यहाँ पर डाल देता हूँ। मैं, मैंने यहाँ पर सेव कर रखा है तो हमें डालना नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट वो पहुँच जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दिया, अपना यहाँ पर हमने पासवर्ड डाल दिया। अब हम लॉगिन बटन को क्लिक कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर लॉगिन को क्लिक कर दिया और इसे ओपन होने देंगे। फिर कह रहा है क्रोम या दीक्षा, तो क्रोम को हम टच कर लेते हैं। हमने क्रोम को टच कर दिया। अब आपके सामने ये लिख करके आ रहा है। अब आपको दोस्तों बैक बटन को, अपने मोबाइल का जो बैक बटन है उसको डबल दो बार टैप करना है। ठीक है, आप मोबाइल का जो बैक है जहाँ से आप बैक करते हैं तो वहाँ पर आप डबल टाइप दो बार आप जो है टैप करेंगे। हमने ये दो बार टैप कर दिया और ये ओपन हो गया। ये देखिए ओपन हो गया। अब आपको दिख रहा है, आप राइट हैंड कॉर्नर पर देखिए जहाँ पर जी लिखा हुआ था वहाँ पर लिख गया आर. आर का मतलब मेरी प्रोफाइल है, मैं मेरे नाम का पहला अक्षर दिख रहा है। तो हम इसे अपने आर को टिक करेंगे। ये मैंने आर को यहाँ पर टिक कर दिया। टिक करने के बाद ये खुला। अब क्या करेंगे, हम अपनी प्रोफाइल पर जाएंगे। ये जो प्रोफाइल लिखा है प्रोफाइल को क्लिक करेंगे। ये मैंने प्रोफाइल को क्लिक कर दिया और हमारी प्रोफाइल यहाँ पर खुल गई है। अब इसे हम ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेंगे।
और हमारा जो भी कोर्स है कंप्लीट नहीं है, उस कोर्स को हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए कई कोर्सेज आपको दिख रहे हैं, व्यू मोर कर देते हैं तो और भी दिखने लगेगा। देखिए एक, एक दिख रहा है कि विद्यालय नेतृत्व एक्सपायर्ड बैच है, ये तो एक्सपायर्ड हो गया है। एक विद्यालय नेतृत्व ऑनगोइंग दिख रहा है, ठीक है। और इस तरह से जो भी कोर्स आपकी इनकम्प्लीट है आप यहाँ से इसे आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए मैं अपना ये विद्यालय नेतृत्व ऑनगोइंग वाला इसको हम टिक कर लेते हैं। ये हमने विद्यालय नेतृत्व का ऑनगोइंग वाला टिक कर लिया है। अब टिक करने के बाद अब आप इसे नीचे की तरफ ले आइए। तो नीचे की तरफ लाइए तो देखिए इसमें जितने भी पार्ट हैं, जितने भी सेक्शन हैं, वो सब आपको दिख रहे हैं। और ये जो वाइट कलर की पट्टी के ऊपर लिखा हुआ है, ये पहले पार्ट का कुछ भाग आपको दिख रहा है। इसमें हमने एक भाग कंप्लीट किया है, विद्यालय नेतृत्व की समझ assignment, ये हमने कंप्लीट किया है, ठीक है। लेकिन अब इसी में मान लीजिए कि हमें ये वाला कंप्लीट करना है, विद्यालय नेतृत्व की बहुभूमिकाएं एवं दायित्व, ये भी assignment है, ठीक है। और उसके बाद नीचे एक शिक्षण संस्था के रूप में विद्यालय की समझ, ये भी assignment है। तो ये जो assignment है, अगर हमें ये assignment वाला कंप्लीट करना है या फिर नीचे देखिए send your assignment to this email, ये हमें करना है। तो चलिए पहले हम assignment वाला करके दिखाते हैं। ये वाला हम कर रहे हैं जो लिखा है विद्यालय नेतृत्व की बहुभूमिकाएं एवं दायित्व, इसको हम टिक कर देते हैं। इसको हमने टिक कर दिया। अब नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लीजिए, ये देखिए ये आ गया आपका लोगो दिख रहा है ना, लोगो के ऊपर प्ले बटन बना हुआ है, इसको हम क्लिक कर देंगे तो ये प्ले होना शुरू हो जाएगा। अब देखिए ये प्ले हो रहा है, ये आपको प्ले हो रहा है, आप देख पा रहे हैं। अब इसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते रहिए और पढ़ते रहिए, ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते जाइए। जब ये पूरा आप स्क्रॉल कर लेंगे तो ये हो जाएगा कंप्लीट। ये देखिए कंप्लीट हो गया दोस्तों, you just completed लिख करके आ गया है, ठीक है। अब हम इसको बैक कर लेंगे, बैक कर लेंगे, ठीक है। एक बार में नहीं होता, दो बार में हो जाएगा। चलिए मैंने बैक कर लिया। ये रेटिंग करने के लिए कह रहा है, एंजॉय this content rate करने के लिए कह रहा है। हम इसको कट का जो बटन बना है ये कट कर देते हैं और हम आ जाते हैं नीचे। देखिए ये हमने जो प्ले किया था ये देखिए कंप्लीट हो गया, ग्रीन हो गया ना। आप देखिए विद्यालय नेतृत्व की बहुभूमिकाएं एवं दायित्व, ये कंप्लीट हो गया। अब चलिए हम देखते हैं कि जो हमारा ईमेल वाला सेक्शन है, send your assignment to this email ID, इसको हम क्लिक कर लेते हैं और ईमेल वाला सेक्शन कंप्लीट करते हैं। ये मैंने क्लिक कर दिया। अब नीचे की तरफ आप स्क्रॉल कर लीजिए इसको, तो ऊपर आपको प्ले बटन दिखाई पड़ेगा। ये देखिए ये एम लिखा हुआ है, इसके ऊपर प्ले बटन बना हुआ है, इसको आप टिक कर दीजिए। ये मैंने इसको टिक कर दिया है और फिर ये ईमेल आपका ओपन हो गया। अब इसको भी ऊपर की तरफ स्क्रॉल कीजिए, ऊपर नीचे ये कहीं भी स्क्रॉल नहीं हो रहा है, यानी आपको इसी पर ईमेल भेजना है, लेकिन हम यहाँ कोई ईमेल नहीं भेजने वाले हैं। बस ये है कि हमारा ये किसी तरह से कंप्लीट हो जाए बस। अब एक बार इसको देखिए दोस्तों, बैक कर लेते हैं और बैक करके देखते हैं कि ये कंप्लीट हो गया या नहीं हो गया, क्योंकि ये किसी भी साइड में स्क्रॉल नहीं हो पा रहा है। तो हमने ये बैक बटन दबा दिया इसका और ये हम बैक आ गए, बैक आ गए और नीचे चल के देखते हैं कि ये क्या कंप्लीट हुआ या नहीं कंप्लीट हुआ।
ये देखिए दोस्तों, देखिए कंप्लीट हो गया। Send your assignment to this email ID, ये भी कंप्लीट हो गया। अर्थात यहाँ पर आप जो भी आप टच करेंगे, ओपन करेंगे, वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप समझ गए होंगे कि आप दीक्षा पर तो बाकी चीज़ें कर लीजिए, आप पूरा कर लीजिए, लेकिन ईमेल और assignment वाला पोर्शन कंप्लीट करने के लिए आप क्रोम पर आ जाइएगा और क्रोम पर कंप्लीट करके अब जब दोबारा आप दीक्षा पर जाएंगे तो वहाँ देखेंगे तो ये पोर्शन आपको कंप्लीट मिलेंगे। इस तरह से आप 16 कोर्स आराम से कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, क्योंकि सभी लोग परेशान हैं। सबके लिए ये समस्या आ रही है कि उनका assignment वाला पोर्शन, ईमेल वाला पोर्शन कंप्लीट नहीं हो रहा है। तो इस तरह बड़े आसानी से जो है आप कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नई चीज़ें लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।